नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घर में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। आप लोग को जो एक न्यूज़ आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूँ जो करंट अफेयर से रिलेटेड है, और ये जो न्यूज़ आई है वो है मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज पाटिल के द्वारा एक योजना का शुभारंभ किया गया है और उनका ये जो योजना का जो शुभारंभ किया है वो अपने जन्म दिवस के अवसर पर उन्होंने किया है और जन्म दिवस के अवसर पर उन्होंने किया है। और ये जो योजना है वो मध्य प्रदेश की बहनों के लिए है, उनको आर्थिक रूप से मजबूत करने के लिए, आर्थिक रूप से स्टेबल करने के लिए कि उन जो मध्य प्रदेश की जो बहनें हैं उन लोगों को किसी के सामने हाथ फैलाने की आवश्यकता ना पड़े, इसलिए मुख्यमंत्री शिवराज से इस योजना का प्रारंभ किया गया है। और इस योजना का जो नाम रखा है मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना। तो ये योजना एक तरह से बहुत अच्छी है और ये इसका आवेदन शुरू हो चुका है। तो जितने भी मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के जितने भी बहनें हैं उन लोग अगर वे जान रहे हैं तो वे लोग जल्द से जल्द इस पर आवेदन आप लोग कर सकते हैं। और ये योजना किस तरह की है, उसका उद्देश्य क्या है, हम लोग इसी वीडियो में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो इसलिए जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं उन लोगों से निवेदन है कि वे लोग वीडियो को पूरा देखिए, ताकि इसके द्वारा से जो मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना है उसके बारे में आप सबों को और अच्छी तरह से बता पाऊँ। तो बने रहिए आज के इस वीडियो में। और ये जो योजना है मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना, ये योजना सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश के लिए है और वहाँ की जितने भी बहनें हैं उन लोगों के लिए इस योजना का शुभारंभ किया गया है। तो अब हम लोग जानने का ये प्रयास करेंगे कि ये जो लाडली बहना योजना है उसको हम लोग आवेदन किस प्रकार से हम लोग कर सकते हैं, तो इसके बारे में हम लोग जानने का थोड़ा सा प्रयास करेंगे। तो ये जो योजना स्कीम जो लाई गई है मुख्यमंत्री शिवराज पाटिल माध्यम से, ये योजना में वहाँ के जितने भी बहनें हैं, मध्य प्रदेश के जितने भी बहनें हैं, उन लोगों को आर्थिक रूप से मजबूत करने का ये एक योजना है। तो इसको आयोजन माफ़ कीजिएगा, आवेदन करने की भी जो प्रक्रिया है वो उतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। मतलब लोगों को ये किसी प्रकार की समस्या ना हो इसका भी पूरा खासा ध्यान दिया गया है। इसके माध्यम से जो मुख्यमंत्री जो ट्विटर हैंडल के माध्यम से उन्होंने ये बताया है कि इस योजना का जो लाभ उठाना चाहते हैं वे बहनों को कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। और जो जितने भी सरकारी अधिकारी हैं वे हर एक गांव में, वार्ड में, नगर निगम में, शहरों में, सभी जगह जो अधिकारी हैं वहाँ के अधिकारी प्रत्येक घरों में वे जाएंगे, हर एक घर में विजिट करेंगे और वहाँ के जो भी बहनें हैं उन लोगों को इस आवेदन प्रक्रिया के बारे में बताया जाएगा और वहीं पे घर पे ही रह के वहाँ की जो बहनें हैं उन लोगों को आवेदन करना है।
मतलब यहाँ पे किस बहनों को कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है, लंबी लंबी लाइनों में लगाने की आवश्यकता नहीं है। वे लोग सिर्फ अपने घरों में रहना है, वहीं अधिकारी आएंगे और पूरी जानकारी बताएंगे और वहीं पे आपको आवेदन भरना है। तो इस प्रकार से आप लोग ये लाभ आसानी से ले सकते हैं। और ये जो आवेदन प्रक्रिया है वो मार्च और अप्रैल में की जाएगी। मार्च से लेके अप्रैल महीना में ख़त्म कर दी जाएगी और 10 जून से 10 जून से मध्य प्रदेश की हर एक बहनें जो आवेदन करेंगे उन लोगों के खाते में पैसे आने लगेंगे। और कितने पैसे आएंगे उसके बारे में इसकी जानकारी मैं आगे दूंगा, इसलिए आप लोग जुड़े रहिए आज के इस वीडियो में, पूरा देखना ना भूलिए। अब हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि ये जो लाडली बहना योजना है उसका क्राइटेरिया क्या है, इसकी योग्यता क्या है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। और जैसा इस योजना का नाम से ही पता चल रहा है कि ये जो योजना है सिर्फ और सिर्फ वहाँ की बहनों के लिए है, महिलाओं के लिए है, इस पे पुरुष इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये जो बहनों के लिए योजना है उसको तीन क्राइटेरिया में बांटा गया है। पहला क्राइटेरिया यही है कि जो वहाँ की बहनें हैं वो आर्थिक रूप से कमज़ोर होनी चाहिए। मतलब इस पे जो आ, अमीर हैं, जो गरीबी रेखा से ऊपर हैं, वे लोग इसका लाभ नहीं उठा सकते हैं और इसका लाभ सिर्फ और सिर्फ जो कमज़ोर हैं, आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, वही बहनें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरा क्राइटेरिया यही है कि उनके पास जो बहन अप्लाई करेंगे उनके पास लगभग पाँच एकड़ या पाँच एकड़ से कम ज़मीन होनी चाहिए। अगर उससे अधिक है तो वे लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और तीसरा क्राइटेरिया यही है कि वैसे बहनें अप्लाई कर सकते हैं जिसका वार्षिक आय ढाई लाख से, मतलब ढाई लाख के आसपास हो या फिर उससे कम हो। अगर इससे अधिक होता है तो इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और ये जो ये जो योजना है वो सिर्फ और सिर्फ बहनों के लिए है और इस योजना के अंतर्गत S T, S C, general, मतलब सारे जितने भी वर्ग हैं, जितने भी वर्ग के लोग हैं वो लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। बस जो क्राइटेरिया दिया गया है उसके अनुकूल ये होना चाहिए, तभी आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो योजना है बहुत ही अच्छा है, यहाँ की बहनों को मजबूत करने के लिए, आर्थिक रूप से मजबूती दिलाने के लिए ये योजना बहुत ही अच्छी है। तो ये देखने की वाली बात है कि ये जो योजना है वो ज़मीनी हकीकत क्या बताती है। अगर ये ज़मीन पे अच्छा कार्य करती है तो ये बहुत ही अच्छी योजना होगी वहाँ की बहनों के लिए। तो अब हम लोग जानने का प्रयास करेंगे इस जो योजना बनाई गई है सरकार के माध्यम से, वो इसका उद्देश्य क्या है, ये हम लोगों को जानने की आवश्यकता है। तो ये योजना का जो लागू किया गया है, इस योजना के माध्यम से ये उसका उद्देश्य है सरकार का, मध्य प्रदेश सरकार का, कि वहाँ की जो जितने भी बहनें हैं वे आर्थिक रूप से मजबूत बन सके, उनका यही एक उद्देश्य है। और दूसरा योजना, मतलब इस योजना का दूसरा कारण यही है, उद्देश्य यही है कि ये जो योजना है उसके माध्यम से हर महीने सरकार के द्वारा वैसे बहनों को जो इस योजना का आवेदन करते हैं उन लोगों को हर महीना हज़ार रुपये दिया जाएगा, मतलब साल का बारह हज़ार रुपये दिया जाएगा। और जब उन लोगों को इसका लाभ मिलना शुरू होगा तो उन जो वहाँ के जितनी भी बहनें हैं उन लोगों के लिए जो अपना भविष्य है उसको उजगर उजागर करने के लिए, उजागर करने के लिए, अपना भविष्य को बनाने के लिए यही चीज़ मदद साबित करेगी और उनके सामने बहुत सारे अवसर के द्वार खुलने लगेंगे, क्योंकि आर्थिक मजबूती होगी तभी वे अपना विकास कर पाएंगे। तो इस तरह से इनका मुख्य उद्देश्य यही है कि इस योजना के माध्यम से वहाँ की जो बहनें हैं, मध्य प्रदेश की बहनें हैं, उन लोगों को आर्थिक रूप से मजबूती दिलाना और उन लोगों को और भी अधिक अवसर प्राप्त कराना और उन्हें हर महीने हज़ार रुपये दिए जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छी योजना है, बस काम करने वाली बात है, ये हकीकत ज़मीनी पर होनी चाहिए ताकि इसके माध्यम से वहाँ की जो बहनें हैं उन लोगों को लाभ मिल सके। तो चलिए आज के इस अपडेट के साथ एक अच्छी न्यूज़ है वहाँ की बहनों के लिए, तो इसी के साथ मैं आज के इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। आप लोग चैनल को जुड़े रहिए और जो नए हैं उन लोगों से निवेदन है कि वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ताकि इस योजना का बारे में जानकारी सभी तक पहुंच पाए। इसी के साथ आज के इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं। आप लोग बने रहिए JK study चैनल के साथ और अपना ध्यान दीजिए, अपने घर वालों का ध्यान दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।